इस स्टोरी की शुरुआत में हमें कई सारे रियलिस्टिक कैरेक्टर को दिखाया जाता है, जहाँ पे बताया जाता है क्या तुम रियलिस्टिक सेकंड लाइफ का एक्सपीरियंस करना चाहते हो। The game Empyrean god realm जो कि क्वांटम इंटेलिजेंट और न्यूरल कनेक्शन टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है, जिसके ज़रिए तुम टेम्परेचर और टेस्ट को 100% रियलिस्टिक तरीके से फील कर पाओगे। जहाँ पे तुम इस एम्पेरियन गॉड रियल्म में सेटिस्फाइंग बैटल कर सकते हो और इजीली आसमान में आज़ादी से उड़ सकते हो। और इसके अलावा एम्पेरियन गॉड रियल्म में तुम्हें काउंटलेस बिज़नेस अपॉर्चुनिटी भी दिया जाएगा, जहाँ पे तुम एक रात में ही काफ़ी ज़्यादा अमीर बन सकते हो और एक बहुत ही अमीर और ब्यूटीफुल गर्ल से शादी भी कर सकते हो। और सबसे जादुई चीज़, हमारा नया गेमिंग हेलमेट, ये तुम्हारे नसों को ठीक कर सकता है, तुम्हारी बॉडी को नया रूप दे सकता है। यहाँ पे तुम हर दिन गेम में लॉग इन कर सकते हो। और इसी के साथ हम वहाँ पे स्पेशलिस्ट टीम को देखते हैं, जो किसी गेमिंग हेलमेट को रिकमेंड कर रहे होते हैं। और इसी के साथ हम हमारे मेन कैरेक्टर को देखते हैं, जिसके हाथों में एम्पीरियन गॉड रियल्म का कार्ड होता है। इसी के साथ उसके सामने टीवी भी होता है, जहाँ पे बताया जाता है तियानसिन कॉर्प हमेशा आपके लिए नई दुनिया की दरवाज़ा खोलेगी, तो इसलिए तैयार रहना। ये सब देखते हुए हमारा मेन कैरेक्टर मनीमन कह रहा होता है एम्पेरियन गॉड रियल्म, मुझे आशा है कि ये एड सच होगा। और इसी के साथ वो हमें बताता है, मेरा नाम ल्यूचेन है और मैं अपनी बहन के साथ रहता हूँ, जहाँ मैं ओरिजिनली एक कंपनी का एम्प्लॉय था। इसके पास एक अच्छी सैलरी और एक अच्छा फ्यूचर था। हालाँकि एक इंसिडेंट ने मेरी पूरी ज़िंदगी बदल दी, जहाँ मुझे बचाने के लिए हमारी सारी की सारी डिपॉजिट्स और प्रॉपर्टीज़ का यूज़ कर दिया गया और उन्हें बेच दिया गया। लेकिन इन दी एंड मैं एक लूजर बन चुका हूँ, जो सिर्फ़ अपना सर और हाथ हिला सकता है और कुछ भी नहीं कर सकता। और तब से मैं अपनी बहन के लिए एक बोझ बन चुका हूँ और दूसरों की नज़रों में एक हारा हुआ इंसान बन चुका हूँ। इसी के साथ हम देखते हैं कि उसकी बहनों से धकेलते हुए आगे ले जा रही होती है, जहाँ पे सभी लोग उसे देखते हुए आपस में बात कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं, देखो इस लड़के को, बेचारा लड़का कुछ भी नहीं कर सकता। तो दूसरा लेडी कह रही होती है हाँ यहाँ तक कि इसके सगे बहन भी इस हद तक मदद नहीं कर सकती है, इसके साथ बहुत बुरा हुआ और इसी की वजह से इसकी बहन भी फंस गई है, जहाँ उसकी बहन को ज़िंदगी भर अपने भाई के लिए भुगतना होगा। ये सब देखते हुए हमारा मेन कैरेक्टर लियू चैन मनी मन कह रहा होता है, मैं अब और बोझ नहीं बनना चाहता हूँ। और ऐसा ही टाइम बीतता जाता है, जहाँ पे एक एड में बताया जाता है the quantum technology game Empyrean god realm जल्द ही रिलीज़ होने वाला है। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो अपने रूम में फांसी लगाने वाला होता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, जब मैं अपनी बहन को आज़ाद करवाने के लिए खुद को मारने के बारे में सोच रहा था तो अचानक एम्पेरियन गॉड रियल्म अपीयर हुआ। एम्पेरियन गॉड रियल्म के बारे में बहुत सारी अफवाह है, यहाँ तक कि ये तक कहा जा रहा है कि इंटरनल टेस्टिंग में पार्टिसिपेट लेने वाले लोग भी इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा बदल गए हैं, यहाँ तक कि वो एक सुपर ह्यूमन बन चुके हैं। इसी के साथ हमें इंटरनल टेस्टिंग प्लेयर को भी दिखाया जाता है, जो कि अपने एक ही पंच में एक पूरी की पूरी दीवार को तोड़ देता है। ये सब देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है, और एक बात है जिसने मेरी इंटरेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा दिया है, वो ये है कि ये गेम हाई पैराप्लेजिया और वेजिटेटिव स्टेट के पेशेंट को उनकी मूविंग एबिलिटी को फिर से रीगेन करने में मदद कर सकती है और उनके नॉर्मल सिचुएशन में वापस ला सकती है। इसी के साथ हम इंटरनल टेस्टिंग प्लेयर्स को देखते हैं, जो कि व्हील चेयर से खड़े हो जाते हैं और बात करने लगते हैं और चलने लगते हैं। ये सब देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है, क्या ये game Empyrean god realm ये सच में इतना ज्यादा जादुई है, इसीलिए मैंने सुसाइड के बारे में अपनी सोच बदल ली और इम्पीरियन गॉड रियल्म पर अपना फ्यूचर दांव पर लगा दिया। और फिर कुछ समय बाद हम देखते हैं कि वो इंपीरियल गॉड रियल्म गेम को ऑर्डर कर लेता है, जहाँ पे उसके सामने वो चीज पहुंच जाती है। इसी के साथ उसे उसकी बहन का मैसेज आया हुआ होता है, जहाँ पे उससे कह रही होती है, ब्रदर मैं आज पूरी रात ओवर टाइम करने वाली हूँ, तो इसलिए खाना खा लेना। ये सब देखते हुए लू चैन मनी मन कह रहा होता है, मेरे पास बिल्कुल नया खरीदने के लिए पैसा नहीं था, इसीलिए मैंने जियानु से ये सेकंड हैंड खरीद लिया, लेकिन मुझे पता नहीं है कि आखिर इसमें क्या प्रॉब्लम होगी, तो प्लीज एम्पेरियन गॉड रियल्म मुझे निराश मत करना। और इसी के साथ वो उसे पहन लेता है, जहाँ पे अचानक उसके सामने एक लेडी अपीयर होती है, जो कि उससे कह रही होती है, एम्पेरियन गॉड रियल्म की दुनिया में आपका स्वागत है, प्लीज इसमें एंटर कीजिए। तो ये सुनते हुए वो उसमें एंटर पर क्लिक करता है, जहाँ पे वो लेडी कह रही है तो प्लीज अपनी एकमात्र आईडी दर्ज कीजिए। तो ये देखते हुए वो ओनली I am wild में क्लिक करता है और इसी के साथ वो एक नई दुनिया में पहुंच जाता है, जहाँ पे उसे बताया जाता है ओनली I am wild में आपका स्वागत है, तो प्लीज इस गेम को एंजॉय कीजिए। और इसी के साथ हम देखते हैं कि लूचेन उसकी बॉडी एक अजीब से जानवर में बदल जा रही होती है, जो कि देखते हुए वो मनी मन कह रहा था क्या आखिर ये सब क्या हो रहा है, मेरी बॉडी आखिर इसका कैरेक्टर क्यों बदल गया है, मैंने कभी भी किसी प्लेयर से इसके बारे में बात करते हुए नहीं सुना है। आमतौर पर क्या पहले कैरेक्टर कस्टमाइजेशन का ऑप्शन नहीं आएगा या फिर क्लॉथ कस्टमाइजेशन का ऑप्शन, आखिर ये सब क्या है। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो एक वेयरवुल्फ में चेंज हो चुका होता है, जो कि देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है नहीं नहीं ये बिल्कुल सही नहीं है, ये वेयरवुल्फ के क्लॉथ आखिर ये सब क्या हो रहा है, क्या मैं एक जंगली जानवर बन चुका हूँ, वॉरियर, पपेटर, शूटर, आखिर ये सब प्रोफेशन कहाँ पे है, क्या मैं अब भी अपने लेवल को बढ़ाने के लिए वाइल्ड बीस्ट को मार सकता हूँ, क्या मैं मनी को अर्न कर सकता हूँ। ये कहते हुए वो काफी जोर से चिल्लाता है और कहता है हे भगवान ये ये रियल नहीं हो सकता। इसी के साथ वो कैरेक्टर मेन्यू को ओपन करता है, जहाँ पे उसे बताया जाता है कि इसका कैरेक्टर एक कमजोर वेयरवुल्फ है, जहाँ पे इसकी लेवल वन होती है। ये सब देखते हुए वो काफी ज्यादा गुस्सा होता है और कह रहा होता है क्या ये क्या बकवास है, मैं तो एक जंगली जानवर में बदल चुका हूँ, मेरी एट्रीब्यूट और सारे के सारे टैलेंट ये काफी ज्यादा कमजोर है, आखिर इसका क्या मतलब है। रुको, मुझे लगता है कि मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज भूल चुका हूँ, मैं भूल गया कि मैं चल सकता हूँ। इसी के साथ वो चलते हुए कह रहा होता है ऐसा मानो कि जैसे ये मेरी रियल बॉडी हो। ये कहते ही वो काफी तेजी से भागने लगता है और कह रहा होता है वाह मैं तो भाग भी सकता हूँ। ये कहते हुए वो काफी जोर से चिल्लाता है। तभी वहाँ पे एक इंसान उसे देख लेता है और कह रहा होता है देखो ये तो एक वाइल्ड बीस्ट है जो कि चिल्ला रहा है। इसी के साथ हम वहाँ पे प्लेयर्स की एक टीम को देखते हैं, जिसमें से एक लेडी कह रही होती है देखो ये तो काफी ज्यादा वीक वेयरवुल्फ है और ये बहुत ही ज्यादा अगली है। तो दूसरी लेडी कह रही होती है चलो इसे मारते हैं, वैसे भी ये हमें कोई भी क्रिटिकल डैमेज नहीं दे पाएगा, ये हमारे लिए काफी ज्यादा इजी होगा। दूसरी तरफ उनकी बातें सुनते हुए लियू चैन मनी मन कह रहा होता है क्या बदसूरत, कमजोर, आखिर ये सब ये किसे कह रहे हैं। हालांकि इसमें रूकीज के क्लॉथ काफी ज्यादा कूल लगते हैं, वैसे ये गेम उतना भी ज्यादा बुरा नहीं है, लेकिन ये सब क्या हो रहा है। और इसी के साथ हम देखते हैं कि वो सारे के सारे प्लेयर्स उस पर अटैक कर देते हैं, जहाँ पे वो लेडी कह रही होती है पता नहीं इसके हाथ में जो क्लब है उसे इनाम के तौर पर छोड़ा जा सकता है या फिर नहीं, लेकिन वो चीज सच में थ्री हंड्रेड कॉइन्स के लायक है। और एक लेडी कह रही होती है ये सिर्फ मार्केट का प्राइस है, हमें इसे बेचने से उतना ज्यादा नहीं मिलेगा। जो कि देखते हुए लियू चेन मनी कह रहा होता है कि क्या ये क्लब इतना ज्यादा महंगा है तो मेरे हाथ में है, ये उतनी बुरी चीज नहीं है। और इसी के साथ वो काफी तेजी से उस लेडी पर अटैक कर देता है, जिससे कि उसे काफी डैमेज होता है। जहाँ पे वो लेडी कह रही होती है शिट, इसकी डैमेज तो काफी ज्यादा है। और इसी के साथ ल्यूचेन काफी तेजी से उन सभी को मार रहा होता है, जो कि देखते हुए सभी लोग कह रहे होते हैं जल्दी करो और आगे आओ, हमें एक साथ करना होगा, ये यकीन नहीं हो रहा कि हम पांच लोग मिलकर इससे फाइट नहीं कर सकते। दूसरी तरफ ल्यूचेन मनी मन कह रहा होता है चीजें इतनी भी ज्यादा सिंपल नहीं लगती है, दूसरे वाइल्ड बीस्ट ऑटोमेटिकली प्लेयर्स पर अटैक करेंगे, है ना। और इसी के साथ हम देखते हैं कि वो बाकी सारे वोल्फ उन पर अटैक करते हैं, तो कि देखते हुए वो लोग कह रहे होते हैं शिट, तो सच में दूसरों को भी अट्रैक्ट कर दिया है, ये काफी ज्यादा कमीना है, अब हम क्या करें। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो सारे के सारे वोल्फ मिलते हुए काफी ज्यादा चोट पहुंचा रहे होते हैं। तभी ये मौका देखते हुए ल्यूचेन काफी तेजी से उस लेडी पर अटैक करता है, जहाँ पे वो प्लेयर जीनिन लिल क्यूटी को मार डालता है, जिससे कि उसे टेन एक्सपीरियंस पॉइंट मिलते हैं, जहाँ पे उसकी रेपुटेशन स्टोर भी अनलॉक हो जाती है और वन मास्टर रेपुटेशन भी मिलती है। देखते हुए मनीमन कह रहा होता है वाह, प्लेयर्स को मारने से मुझे रिवॉर्ड मिल रहा है, ये सच में काफी ज्यादा बढ़िया है, मतलब अगर मैं ज्यादा किल करूँ तो मुझे ज्यादा एट्रीब्यूट्स मिलेंगे। और इसी के साथ वो उन सभी को मार देता है, जहाँ पे उसे काफी कुछ मिलता है, जिसे देखते हुए वो कह रहा होता है मुझे नहीं पता कि आखिर ये ब्लड मेडिसिन ड्रॉप कहाँ से खरीदी गई है, क्या यह रेपुटेशन स्टोर से ली गई होगी। इसी के साथ वो रेपुटेशन स्टोर को ओपन करता है और कह रहा होता है खैर ऐसा लगता है कि रेपुटेशन स्टोर रिकवरी मेडिसिन को नहीं बेचती है। इसे देखते हुए लगता है कि वाइल्ड बीस्ट प्लेयर्स की तरह बिल्कुल भी नहीं है, हम रिकवरी मेडिसिन को खरीद नहीं सकते हैं। हालांकि मेरे टैलेंट और स्टेटस ये लेवल अप हो चुकी है, और जहाँ तक मुझे याद है मैंने ऑफिशियल वेबसाइट पर अपना करियर चुनने से पहले पढ़ा था कि प्लेयर्स के पास टैलेंट नहीं होती है, कम से कम मुझ में तो टैलेंट है और मेरे पास ऐसे टैलेंट है जिन्हें अपग्रेड भी किया जा सकता है। इसी के साथ मेरे हाथ में वेपन भी है और दूसरे प्लेयर के कंपैरिजन में मेरे पास ज्यादा डैमेज भी है। शायद वाइल्ड बीस्ट होना ये एक तरीके की चीट कोड है, लेकिन अगर मैं वाइल्ड बीस्ट को हंट करूं तो फिर क्या होगा। और इसी के साथ वो अपने साथियों को देखने लगता है और कह रहा होता है प्लीज मुझे माफ करना, लेकिन मुझे इसे आजमाने दो। इसी के साथ वो काफी तेजी से अपने साथी पर ही अटैक कर देता है, जहाँ पे वो मनीमन कह रहा होता है वाह मैं तो सच में इन्हें मार सकता हूँ, वो भी दूसरे रियल वुल्फ को अटैक किए बिना। तो चलो ऐसा और करते हैं। और इसी के साथ वो उन सभी को मार डालता है, जहाँ पे उन्हें मारते हुए कह रहा था प्लीज मुझे माफ करना, लेकिन मुझे सबसे पहले इसे पी लेने दो। और इसी के साथ उसे भी पीट पीट के मार डालता है, जिससे कि उसके टैलेंट अपग्रेड होती है। हमें एक फ्रैगमेंट मिलता है, ये देखते हुए वो मनीमन कह रहा होता है मुझे अपग्रेड के लिए एक फ्रैगमेंट मिल चुकी है और इसे एक्सचेंज भी किया जा सकता है, मतलब मैं अभी रिच बनने वाला हूँ। तो फिर आखिर मैं किसका वेट कर रहा हूँ, तो चलो इन्हें मारना शुरू करते हैं। और फिर पंद्रह मिनट बाद वो उन सारे के सारे रियल वुल्फ को मार डालता है, जहाँ पे मनीमन कह रहा होता है मेरी स्टेटस आखिरकार बढ़ चुकी है, ना सिर्फ मेरी कैरेक्टर बदला है बल्कि मेरी फिजिकल बॉडी भी काफी ज्यादा मजबूत हो चुकी है। ये कहते ही वो हंस रहा होता है, जहाँ पे मनीमन कह रहा होता है वाइल्ड बीस्ट होना ये उतना भी ज्यादा बुरा नहीं है, ये गेम सच में काफी ज्यादा रियलिस्टिक है। तो एम्पेरियन मैं जल्दी तुम्हारे पास आ रहा हूँ। अभी से किसी की आवाज आती है, तुम लोग क्या कर रहे हो, जल्दी से कोई मदद करो। यहाँ पे एक परवट है, जो कि सुनते हुए वो मनीमन कह रहा था क्या what the hell, आखिर यहाँ पे क्या चल रहा है। इसी के साथ हम वहाँ पे तीन प्लेयर्स को देखते हैं, जो कि एक लेडी को देखते हुए कह रहा होता है वाह अफवाह यह है कि क्लब के साथ बिना किसी इक्विपमेंट के प्लेयर्स को मारने से और उनके क्लॉथ को फाड़ने से इफ़ेक्ट पड़ता है। मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि ऐसा सच होगा। तो उसे देखते हुए वहाँ पे जो लेडी होती है वो क्या रही होती है, तुम लोग ये क्या कर रहे हो? भले ही ये गेम है, लेकिन तुम लोग काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुके हो। इसी के साथ हमें रियल लाइफ का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे इस लेडी की फ्रेंड उससे कह रही होती है, लिंग जी, मैं उस न्यूबी विलेज से वापस आ चुकी हूँ, लेकिन आखिर वहीं पर कैसे फंसे हो? तुम बाहर क्यों नहीं निकल पा रहे हो? तो ये सुनते हुए लिंग जी कह रही होती है, बिल्कुल नहीं, इसी बैटल के दौरान शटडाउन करने से हमें तीन घंटे की पनिशमेंट दी जाएगी, जिस वजह से मैं ऐसे लॉग इन नहीं कर सकती। यहाँ तक कि मैंने एम्पेरियन के एम्बेसडर के कॉन्ट्रैक्ट को साइन किया है तो इसलिए मैं जल्दी प्रमोट होने वाली हूँ, इसलिए मैं ऐसा नहीं कर सकती हूँ। तो उसकी फ्रेंड कह रही होती है तो फिर हमें आगे क्या करना चाहिए? दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि वो जो आदमी होता है, वो उसे कह रहा होता है, गर्ल, तुम्हें एक अच्छा बॉडी मिला है। मैंने सुना है कि ये गेम रियलिटी में प्लेयर के रियल बॉडी के शेप का यूज़ कर सकता है, तो क्या ये सच है कि तुम इसी तरह दिखते हो? वो ये कह रहा होता है कि तभी अचानक से उसके पीछे से ल्यूचन आता है और काफ़ी तेज़ी के साथ उसके सर पे अटैक कर देता है, जहाँ पे उससे कह रहा होता है, इस गेम में एक परवर की तरह एक्टिंग करना तुम लोग गाइस काफ़ी ज़्यादा बोरिंग हो। सुनते हुए वो जो आदमी होता है वो काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और कह रहा था क्या एक बेयर वुल्फ ऐसा कैसा सकता है? अभी उसका साथ उस पर अटैक करने जा रहा होता है, लेकिन तभी लूचन उसे भी हिट कर देता है, जहाँ पे आदमी हिट खाते हुए कह रहा होता है, तुम्हारा डैमेज इतनी ज़्यादा क्यों है? ये चीज़ कोई कमज़ोर वेयरवुल्फ नहीं है, ये एक नॉर्मल वेयरवुल्फ नहीं है, जल्दी से कोई हमारी मदद करो। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि लियू चैन उन सारे के सारे पोशन को पी रहा होता है जो कि उसे मिल रहे होते हैं, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, इन सारे के सारे रिकवरी पोशन के साथ तुम जैसे प्लेयर से निपटना ये मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, तुम लोग मेरे सामने कुछ भी नहीं कर सकते हो। और इसी के साथ वो काफ़ी तेज़ी से उन सभी को हरा देता है, जहाँ पे वो उन पोशन को उठाते हुए मनी मन कह रहा होता है, कितनी शर्म की बात है, हर एक प्लेयर से सिर्फ़ एक ही पोशन निकला है और ये मेरे लिए काफ़ी नहीं है। तो उसे देखते हुए लीजिंग मनी मन कह रही होती है, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? ऐसा लगता है कि ये वाइल्ड बीस्ट मेरी मदद कर रहा है। और इसी के साथ वो उसे कुछ पोशन देते हुए कह रही होती है, क्या तुम्हें पोशन की ज़रूरत है? मेरे पास सिर्फ़ इतना ही है, लेकिन तुम इसे अभी के लिए ले सकते हो। तो उसे देखते हुए ल्यू चैन मनी मन कह रहा होता है, क्या ये मुझे thank you कह रही है? मैं तो इसे भी मारने का प्लान बना रहा था। और इसी के साथ वो उसे ले लेता है और उसे thank you कहता है। तो देखते हुए वो लेडी मतलब कि लीजिंग काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है, जहाँ पे वो मनी मन कह रही होती है, क्या ये सच में बात कर सकता है? तो अब इसकी फ्रेंड उससे कह रही होती है, लीजी आखिर वहाँ पे क्या चल रहा है? क्या तुम्हारा प्रमोशन शुरू होने वाला है? ये सुनते हुए वो कह रही होती है, हाँ मैं ठीक हूँ, तो चलो प्रमोशन की तैयारी करते हैं। और इसी के साथ हम देखते हैं कि लियू चैन वहाँ से चले जाता है, जहाँ पे वो आगे बढ़ते हुए मनी मन कह रहा होता है, यहाँ तो हर जगह लोग है, ऐसा लगता है कि ये जगह न्यू विलेज से काफ़ी ज़्यादा दूर नहीं है, और अगर मैं बहुत ही आउटस्टैंडिंगली एक्ट करूँ तो मैं सच में इन लोगों का टारगेट बन जाऊँगा। तो दूसरे डिमोनिक बीस्ट को मारने के लिए मुझे प्रोबेबली उनसे दूर रहना होगा। इसी के साथ वो काफ़ी सारे वेयरवुल्फ के सामने आ जाता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, ये प्लेस से काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, जहाँ पर मैं सेफ़ रह सकता हूँ। और जैसे मैंने इस गेम में एंटर किया तो मैं एक वाइल्ड बीस्ट बन गया, और मुझे लगता है कि इसलिए मुझे नहीं पता कि आखिर दूसरे प्लेयर्स कहाँ पे है। खैर ये ठीक है, मैं ऑफिशियली तौर पर प्रमोशन क्लिप को देख सकता हूँ। इसी के साथ वो सिस्टम को ओपन करता है, जहाँ पे लीजी कह रही होती है, सर्वर खुले लंबा टाइम नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी न्यूबी विलेज में पहले से ही वाइल्ड बीस्ट को मारने के लिए अस्सी हजार से भी ज्यादा लोग जुड़ चुके हैं और यहाँ पे प्लेयर्स के नंबर्स वाइल्ड बीस्ट के नंबर से काफी ज्यादा है, इसलिए इसे बराबर करना काफी ज्यादा मुश्किल है। और हम देखते हैं कि वहाँ पे काफी सारे लोग होते हैं जो कि देखते हुए ल्यूचेन मनी कह रहा होता है रुको, क्या ये वही लड़की नहीं है जिसे मैं पहले मिला था? मैंने कभी नहीं सोचा था कि उसके पास इस तरीके की बैकग्राउंड होगी। और बिल्कुल नहीं, यहाँ पे तो काफी सारे प्लेयर्स है। यार ऐसा लगता है कि एक वाइल्ड बीस्ट बनकर रहना ये काफी ज्यादा बेहतर है। और यहाँ पे काफी सारे वाइल्ड बीस्ट है, तो मैं जब तक चाहूँ तब तक मार सकता हूँ। और ये कहता है वो उन सारे के सारे वाइल्ड बीस्ट को मारने लगता है, जहाँ पे वो काफी तेजी से उन सभी का सफाया कर देता है। और उन सभी के ऊपर बैठते हुए क्या रहा होता है, ten tier zero talent upgrade fragment collected हो चुका है, तो अब मैं फाइनली अपने टैलेंट को अपग्रेड कर पाऊंगा। ये तो मेरे लिए बहुत ही अच्छी बात है। तभी उसके सामने सिस्टम नोटिफिकेशन ओपन होता है, जहाँ पे उसे बताया जाता है कि इसकी जो टैलेंट है वो अपग्रेड हो चुकी है, जो कि अब लोली वेयरवुल्फ ब्लड लाइन बन चुकी है, जहाँ पे इसके नॉर्मल अटैक एक क्रिटिकल अटैक बन जाएगी, जिसके डैमेज सिक्स परसेंट तक बढ़ जाएगी। जो कि देखते हुए मनी मन कह रहा था वह सिक्स परसेंट क्रिटिकल अटैक का मौका ये काफी ज्यादा बुरा नहीं है, लेकिन ये मुझे हमेशा से ही tier zero status upgrade point देता है, लेकिन मुझे टेन टीयर की जरूरत है। तो चलो मुझे उन tier zero status upgrade point को देखने दो। इसी के साथ वो स्टेटस विंडो को ओपन करता है, जहाँ पे उसे बताया जाता है tier zero status upgrade point, जिसे बेचने से तुम्हें जीरो पॉइंट वन मॉन्स्टर पॉपुलैरिटी मिलेगी एंड इसे मर्ज करने से तुम्हें ten tier zero status upgrade point मिलेंगे, जो कि one tier status upgrade point में मर्ज हो सकती है। ये सब देखते हुए मनीमन कह रहा होता है मुझे इसे टेन फोर्ज करने की जरूरत है, तो इसका मतलब मुझे कम से कम हंड्रेड बीस्ट को हराना होगा। ये कहता है वो आगे बढ़ते जाता है, जहाँ पे वो मनीमन कह रहा होता है ऐसा लगता है कि मुझे मारने के लिए हाई लेवल के बीस्ट को ढूंढना होगा, हो सकता है कि वो सीधे tier one status upgrade point भी ड्रॉप कर दे। तो चलो देखते हैं और इसे आजमाते हैं। और इसी के साथ वो आगे बढ़ जाता है, जहाँ पे वो उन वेयरवुल्फ को हंट करने लगता है और इसी के साथ वो लेवल टू में पहुंच जाता है, जहाँ पे उसकी फिजिकल स्ट्रेंथ भी बढ़ जाती है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है मैं लेवल अप हो चुका हूँ, लेकिन जो स्टेटस अपग्रेड पॉइंट है वो अभी भी टीयर जीरो पर है और यहाँ तक कि कोई भी इक्विपमेंट ड्रॉप नहीं हुई है। ये कुछ ऐसा लगता है जैसे मुझे ठग दिया गया हो। क्या ऐसा हो सकता है कि मुझे और भी ज्यादा पावरफुल बीस्ट की तलाश करनी पड़ेगी? तभी वो अपने सामने एक बड़े से बीस्ट को देखता है, जो कि देखते हुए वो कह रहा था रुको, ये तो काफी ज्यादा अच्छा जानवर लग रहा है, शायद मुझे वही मिलेगा जो कि मैं चाहता हूँ। और इसी के साथ वो उसके पीछे पीछे जाने लगता है, यहाँ पे उसे देखते हुए मनीमन कह रहा होता है भले ही ये आदमी काफी ज्यादा स्ट्रांग हो, लेकिन वो अभी भी लेवल वन पर है, जहाँ मैं लेवल टू पर हूँ, जहाँ मुझे पोशंस भी मिले हैं, तो इसलिए चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। चलो उस पर अटैक करते हैं। और इसी के साथ वो काफी तेजी से उस बीस्ट पे अटैक करता है, लेकिन वो जो बीस्ट होता है वो उसके अटैक को काउंटर कर लेता है, जो कि देखते हुए वो मनीमन कह रहा होता है फक, ऐसा कैसे हो सकता है, इसकी डैमेज ये काफी ज्यादा है। तभी हम देखते हैं कि वो दूसरा बीस्ट भी उस पर अटैक करता है और ऐसे ही फाइव मिनट बीत जाते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं कि वो काफी मुश्किल से उस बीस्ट को किल कर देता है, जहाँ पे उसे देखते हुए कह रहा होता है हाँ लकीली मुझे एचपी रिकवरी पोशन मिला था, जो कि लिंगजी ने मुझे दिया था, नहीं तो शायद मैं जीत नहीं पाता। हालांकि tier one status upgrade point finally drop हो चुकी है और ये काफी अच्छी बात है। इसी के साथ उसे एक आइटम मिलता है शैबी वेयरवुल्फ क्लब, जो कि अब ग्रे कलर में होती है। ये देखते हुए वो काफी ज्यादा खुश होता है और कह रहा होता है मुझे एक इक्विपमेंट भी मिला है और ये काफी अच्छी बात है। जहाँ पे उसके पास दो बैट होती है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है ये तो काफी अच्छी बात है, मैं ऐसे थ्री हंड्रेड युआन में बेच सकता हूँ। चलो सबसे पहले मुझे इस ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करने दो। और इसी के साथ वो स्टोर पे चेक करता है, जहाँ पे देखते हुए वो कह रहा होता है सिर्फ हंड्रेड ट्रांजेक्शन हम कर सकते हैं। खैर कोई बात नहीं, मैं इसे सिर्फ एक बार आजमाने के लिए टू सिक्सटी युआन में भेज दूंगा। और इसी के साथ वो उसे सेल कर देता है, जहाँ पे उसे एक सिस्टम नोटिफिकेशन आता है और उसे बताया जाता है कि उसे एक मेल मिला है, क्या वो उसे ओपन करना चाहेगा। तो कि देखते हुए वो उसे ओपन करता है, जहाँ पे उसे बताया जाता है एक इक्विपमेंट शैबी वेयरवुल्फ क्लब जो कि आप बेचना चाहते थे उसे फोर करोड़ प्लेयर्स के जरिए खरीदा गया है, जहाँ पे प्लेटफॉर्म हैंडलिंग की फीस के रूप में फाइव परसेंट काटा गया है, तो इसलिए हमारे बैंक अकाउंट में टू फोर्टी सेवन युआन ट्रांसफर कर दिया गया है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है वाह ये तो काफी अच्छा है। इसी के साथ वो अपने बैंक अकाउंट में भी चेक करता है, जहाँ पे उसके पास टू फोर्टी सेवन युआन मिल जाती है। ये देखते हुए वो काफी ज्यादा खुश होता है और कह रहा होता है हम मैं और लूजर नहीं रहूंगा, लियो यही आखिरकार तुम्हारा ब्रदर भी पैसा कमा सकता है। ये कहते हुए वो काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है वो एक्सपर्ट्स बिल्कुल सही थे, इस एम्परिन में काफी सारे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज है जिसे मैं कर सकता हूँ। तो एक स्पेशल बीस्ट मैं लियूचेन अब आगे बढ़ रहा है और इसी के साथ वो ऐसे ही कई सारे बीस्ट को मारते जाता है और ऐसे ही बीस मिनट बीत जाते हैं। यहाँ पे उसकी लेवल थ्री हो जाती है। ये देखिए वो कह रहा होता है फाइनली मैं लेवल थ्री में पहुंच चुका हूँ और मेरी अटैक, डिफेंस और ऑल ओवर एट्रीब्यूट्स बढ़ चुके हैं। लेकिन शर्म की बात यह है कि मैंने ट्वेंटी से भी ज्यादा वेयरवुल्फ को मारा है, लेकिन मुझे कोई भी ड्रॉप नहीं मिला है और यहाँ तक कि मेरी लेवल सिर्फ एक ही बढ़ पाई है। खैर चलो लेवल टू के बीस्ट को मारते हैं, शायद मुझे कुछ अच्छा मिल जाए। और इस एरिया में कुल फाइव स्पेशल वेयरवुल्फ है, इसमें से टू वन लेवल के हैं और बाकी दोनों दो लेवल के हैं और लास्ट वो थ्री लेवल का है। ये कहते ही वो उन सभी को मारने लगता है, जिसे मारते मारते वो मन कह रहा होता है और अगर मैं लेवल टू के बीस्ट को मार सकता हूँ तो फिर लगातार बीस्ट को मार सकूंगा। तभी वो जो लेवल टू का बीस्ट होता है वो काफी जोरों से स्पीड करता है, लेकिन उसे ज्यादा डैमेज नहीं होता है। जहाँ पे वो मन कह रहा होता है रुको, आखिर इसकी अटैक इतनी ज्यादा लो क्यों है, ये तो सिर्फ लेवल वन से थोड़ा सा ही ज्यादा है। ये कहते ही वो उसके अटैक को ब्लॉक कर लेता है, जहाँ पे वो मन मन कह रहा होता है अच्छा अब मैं समझ चुका हूँ, निम्बल का मतलब यह है कि इसके अटैक की स्पीड काफी ज्यादा तेज है, इसका उल्टा इसकी अटैक की कॉन्ट्रास्ट ये कम है, लेकिन इतने कम लेवल पर बीस्ट की स्पीड कोई मायने नहीं रखता, तो मैं सडनली इन चारों को एक एक बार में मार सकता हूँ। और इसी के साथ चालीस मिनट बाद वो उन सभी लोगों को मार डालता है, जहाँ पे वो अपने स्टेटस विंडो को ओपन करता है और इसी के साथ वो देखता है कि उसके एट्रीब्यूट्स पहले से काफी ज्यादा बढ़ चुके हैं, जो कि देखते हुए वो मन मन कह रहा होता है मेरी टैलेंट को टीयर वन में अपग्रेड करने से सच में मुझे टेन परसेंट क्रिटिकल रेट मिला है, ये काफी ज्यादा बुरा नहीं है। हालांकि इससे भी अच्छी बात यह है कि हर बार मेरा स्टेटस अपग्रेड होने पर मैं तेरी रिवॉर्ड में से एक को चुन सकता हूँ, जहाँ मैं एक्चुअली हर एक टाइप के रिवॉर्ड को फिफ्टी परसेंट तक अपग्रेड कर सकता हूँ। इसी के साथ वो अपने स्ट्रॉन्ग लेवल को फिफ्टी तक इंक्रीज कर देता है। यहाँ पे उसे एक टाइटल मिलती है स्ट्रॉन्ग वेयरवुल्फ। ये देखते हुए वो कह रहा होता है, वाह, अब जबकि मैं एक स्पेशल बीस्ट बन चुका हूँ तो मैं अब अनस्टॉपेबल हो गया हूँ, तो चलो और बीस्ट को मारते हैं। और ऐसा ही आधे घंटे बीत जाते हैं, जहाँ पे उसके टाइटल चेंज होके स्ट्रॉन्ग निम्बल हंकी वेयरवुल्फ हो जाती है। देखते हुए वो कह रहा होता है, ये नेम तो काफी ज्यादा लंबा है और मैं अभी तक फोर लेवल पे पहुंच चुका हूँ, तो मुझे सबसे पहले जो क्लब मिला था चलो उसे बेचते हैं। और इसी के साथ वो पहले वाले क्लब को सेल करने लगता है। यहाँ पे उसे देखते हुए क्या रहा होता है, इसकी सिचुएशन को देखते हुए लोग इसे फिर भी 300 युआन में खरीदेंगे, तो चलो फाइव क्लब को बेच देते हैं। इसी के साथ उसे एक फोन मैसेज आता है, जहाँ पे उसके बैंक अकाउंट में five times two hundred eighty five yuan transfer होते हैं। तो देखते हुए क्या रहा था कि क्या क्या उन्होंने सच में से इतनी जल्दी खरीद लिया है, ये तो मौके पर ही बिक गया है। मैंने सिर्फ दोपहर के अंदर ही सत्रह सौ युआन कमाए हैं, ये बहुत अच्छी बात है। यूली अब तुम्हारे भाई तुम्हारे लिए नए कपड़े ला सकता है। दूसरी तरफ हम लिंग जी को देखते हैं, जिसने लियो चेन के क्लब को खरीदा हुआ होता है, जहाँ पे वो चिल्लाते हुए कह रहे होते हैं, आखिरकार मुझे वो क्लब मिल चुका है, ये काफी अच्छी बात है। लेकिन रुको, ओनली I am wild, आखिर उसे इतने सारे क्लब कैसे मिल सकते हैं, ये कोई सेंस नहीं बनाता है। क्या ऐसा तो नहीं है कि हमारे एरिया में वही सबसे हाईएस्ट लेवल का हो, शायद मुझे उसे देखना चाहिए। इसी के साथ वो टॉप लिस्ट को चेक करती है, जहाँ पे number one prince of the king empire होता है, जिसकी लेवल टू होती है। और ऐसे कई सारे प्लेयर्स होते हैं जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है, यहाँ पे तो ऐसा कोई भी प्लेयर नहीं है जिसका name only I am wild हो, और ये तो हमारे एरिया में टॉप 500 में भी नहीं है। लेकिन ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है? रुको, शायद ऐसा तो नहीं कि उसने खुद को ही नहीं पाया होगा, या फिर वो एक इलीगल पोर्टल ब्रोकर है। अब इसकी बहन उससे कह रही होती है, सिस्टर लिंग जी, अभी तुम्हारे लाइव स्ट्रीम का टाइम हो चुका है। तो सुनते हुए वो कह रही होती है, अरे हाँ चलो अभी स्टार्ट करते हैं। और इसी के साथ वो लाइव स्ट्रीम करने लगती है, जिसे देखते हुए वहाँ के लोग पागल हो रहे होते हैं और वहाँ पे काफी सारी भीड़ लग जाती है। यहाँ पे लिंग जी उस क्लब को दिखाते हुए कह रही होती है, मेरा सजेशन ये है कि अगर तुम इसे पाना चाहते हो तो क्लब को पाने के लिए ट्रेनिंग प्लेस पर जाओ। भले ही ये सिर्फ लेवल वन का हथियार है, लेकिन हाथ में क्लब रखने के साथ तुम सौ लोगों को सरपास कर सकते हो। दूसरी तरफ ये सब देखते हुए लूचन कह रहा होता है, कोई भी हैरानी की बात नहीं है कि आखिर ये क्लब इतना ज्यादा पॉपुलर क्यों है। खैर ये जो न्यू विलेज है ये बिल्कुल एक नर्क जैसे दिखता है। लकीली मैं एक वाइल्ड बीस्ट हूँ। इसी के साथ वो सिस्टम को बंद करता है और मनी मन कह रहा होता है, यहाँ पे और भी फोर स्पेशल बीस्ट है, तो चलो मुझे अपना काम शुरू कर देना चाहिए। और इसी के साथ वो फिर से सारे के सारे बीस्ट को मारने लगता है, जहाँ पे इसके सामने एक बड़ा सा वेयरवुल्फ आता है जिसकी लेवल फाइव होती है, जहाँ पे वो काफी ज्यादा ताकतवर होता है, लेकिन उसके अटैक को काउंटर करते हुए ल्यूचन कह रहा होता है, मेरे टैलेंट और स्टेटस को अपग्रेड करने के बाद मैं बहुत ही ज्यादा पावरफुल बन चुका हूँ, जहाँ मैं अपने से एक लेवल के ऊपर वाले बीस्ट को भी मार सकता हूँ। और इसी के साथ वो उसे भी मार डालता है। यहाँ पे उसे एक आइटम मिलता है। तो देखते हुए वो कह रहा होता है, क्या मुझे और तीन सौ युआन मिले हैं, चलो देखते हैं कि आखिर ये क्या है। अभी वो देखता है कि उसे टेटेरेट वेयरवुल्फ क्लब मिलती है, जो कि देखते हुए वो कह रहा था शिट ये तो एक एस ग्रेड का क्लब है, यहाँ पे इसके अटैक डैमेज ये काफी ज्यादा है, तो आखिर मुझे इसे कितने में बेचना चाहिए? मुझे आशा है कि ये काफी अच्छे प्राइस में बिकेगा। और इसी के साथ वो फोरम को ओपन करता है जहाँ पे काफी सारे लोग जुड़े हुए होते हैं। इसी के साथ उस चैट ऑप्शन में क्वेश्चन करता है जहाँ पे वो कह रहा होता है मैं बस पूछना चाहता हूँ अगर मुझे एक क्लब मिले जिसकी अटैक फोर से सेवन हो और टू प्लस पावर हो और टू प्लस फिजिकल बिल्ड हो तो आखिर मुझे इसे कितने में बेचना चाहिए? तो ये सुनते हैं वहाँ पे एक बंदा जिसकी आईडी फेंगे मॉक होती है तो कह रहा होता है बच्चे जाग जाओ, सपना देखना बंद करो, यहाँ पे कोई भी एस ग्रेड की क्लब अपीयर नहीं हुई है, यहाँ तक कि एस ग्रेड की क्लब एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो दूसरा बंदा कह रहा होता है ऐसे बेकार से बातों पर चर्चा करने से कोई भी मतलब नहीं है, मैं इसे एक मिलियन युआन में खरीद लूंगा। मुद्दा यह है कि क्या तुम्हारे पास सच में कोई बेचने के लिए है? तो और एक आदमी कह रहा होता है इस आदमी को कुछ भी नहीं पता, अगर तुम्हारे पास सचमुच वो वेपन होता तो क्या तुम सच में उसे सेल करना चाहते? मैं शर्त लगा सकता हूँ कि इसके पास यहाँ तक कि कोई ऑर्डिनरी क्लब भी नहीं होगा। जो कि देखते हुए ल्यूचन कह रहा होता है वाह यहाँ पे तो काफी सारे ट्रोल है, रुको क्या मैं इतना ज्यादा पागल हूँ, मैं तो ट्रेडिंग पैलेस के बारे में तो भूल ही गया, चलो ट्रेडिंग प्लेस ओपन करो। और इसी के साथ वो ट्रेडिंग प्लेस को ओपन करता है जहाँ पे वो एक क्लब को रखते हुए कह रहा होता है कोई बात नहीं, ये सिर्फ एक लेवल वन का क्लब है और अगर मैं इसकी कीमत ज्यादा बढ़ाता हूँ तो ये परेशानी कर देगी, तो बेहतर होगा कि मैं इसे जल्दी बेच दूं। यार मुझे आशा है कि आधे घंटे के अंदर ही बिक जाएगा। और इसी के साथ वो ट्रेडिंग में उस क्लब को रजिस्टर कर देता है जहाँ पे वो कह रहा होता है अगर इसे सचमुच बेचा जा सकता है तो मैं आज थ्री थाउजेंड युआन कमा लूंगा और अगर ऐसा ही चलता है तो मैं एक महीने के अंदर अमीर हो जाऊंगा। इसी के साथ हम देखते हैं कि सभी के सामने एक सिस्टम नोटिफिकेशन ओपन होता है जहाँ पे एक लेडी कह रही होती है आखिर ओनली I am world एक क्लब की प्राइस वन थाउजेंड से ही स्टार्ट क्यों कर रहा है? तो दूसरा बंदा कह रहा होता है वो प्रोबेबली सिर्फ टॉप्स की तलाश कर रहा होगा। तो वो लेडी कहती है मुझे लगता उसने पहले जिन पांच क्लबों की कीमत तय की थी वो बिल्कुल नॉर्मल थी। इसी के साथ सीन चेंज होता है, हम देखते हैं कि लियू चैन सारे के सारे मॉन्स्टर को मारते हुए लेवल फाइव में पहुंच जाता है जहाँ पे वो कह रहा होता है एक और थ्री हंड्रेड युआन और अब मैं लेवल फाइव पर पहुंच चुका हूँ। हालांकि मुझे सिर्फ अब वन स्टार टैलेंट मिल रहे हैं और क्वालिटी एवोल्यूशन पॉइंट मिल रहे हैं। खैर मुझे और भी गहराई में जाना होगा। इसी के साथ वो आगे बढ़ता है, तभी वो एक पेड़ के ऊपर एक अजीब से वेयरवुल्फ को देखता है जिसकी लेवल सिक्स होती है। ये देखते हुए वो कह रहा होता है ये मॉन्स्टर ये काफी ज्यादा अजीब लग रहा है, तो शायद इसके पास टू स्टार क्वालिटी होनी चाहिए। अभी वो जो बीस्ट होता है वो उसके ऊपर अटैक कर देता है, जो कि देखते हुए वो भी उस पर अटैक करता है और ऐसे ही कुछ समय में वो भी उसे मार डालता है। यहाँ पे मुहिम कह रहा होता है वाह इसने तो टू स्टार मटेरियल्स को ड्रॉप किया है, ये काफी ज्यादा औसम है। खैर इसके बाद मैं उन मॉन्स्टर पर ध्यान लगाऊंगा जिनके नेम एक्स एक्स से शुरू होते हैं। और इसी के साथ आधी रात बीत जाती है जहाँ पे हम देखते हैं कि उसकी टाइटल भी चेंज हो जाती है, जहाँ पे उसकी title werewolf with exceptional strength और एजिलिटी है। जहाँ पे वो मनीमन कह रहा होता है दिन भर पसीने बहाने के बाद आखिरकार मैं लेवल सिक्स पर पहुंच चुका हूँ। लेवल फाइव से शुरू करने के लिए मुझे एक्सपीरियंस की जरूरत थी, लेकिन अब वो आसमान छूने लगा है। ये काफी ज्यादा टफ है, जहाँ क्वालिटी एवोल्यूशन टू स्टार को डायरेक्टली डबल कर देता है और ये काफी ज्यादा कूल है। हालांकि अब मेरी लेवल काफी धीरे धीरे बढ़ रही है और यहाँ तक कि बाकी सारे बीस्ट अगर मैं छुप जाऊँ फिर भी वो लोग मुझे देख सकते हैं। खैर मैं काफी समय से ग्राइंडिंग कर रहा हूँ, मैं काफी ज्यादा थक गया हूँ, तो अब मुझे लॉग आउट कर देना चाहिए। खैर जो मुझे इक्विपमेंट मिली है मुझे उसे भी हैंडल करने की जरूरत है, तो मैं नाइन रेगुलर मैसेज को थ्री हंड्रेड युआन में सेल करूंगा। ये कहते हुए वो लॉग आउट कर देता है और कह रहा होता है मैं जानना चाहता हूँ कि आखिर क्या लुई वापस आ चुकी होगी। ऐसे मैंने अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए काफी ज्यादा पैसे कमा लिए हैं। और इसी के साथ वो वापस पहुंच जाता है, जहाँ पे अपने हाथ को देखते हुए कह रहा था रुको, आखिर मेरा हाथ इतना गर्म महसूस क्यों हो रहा है? कि इसका मतलब यह तो नहीं कि मैं अपनी सेंसेशन को फ्यूचर में रिगेन कर सकता हूँ। ये तो काफी ज्यादा बढ़िया है। सेकंड हैंड गेमिंग हेडसेट को परचेस करना ये काफी अच्छी बात थी। खैर रुको, क्या लुई अभी तक वापस नहीं आई है? अभी तो काफी ज्यादा देर हो चुकी है। तो अभी हम देखते हैं कि लुई वापस आ जाती है, जो कि कह रही होती ब्रदर मैं वापस आ चुकी हूँ। खैर ब्रदर मैं बहुत ही ज्यादा पैसा कमाने वाली हूँ। और इसी के साथ हम देखते हैं कि वो नशे में होती है, जो कि देखते हुए ल्यूचन कह रहा होता है क्या क्या तुमने नशा किया है? मैंने तुम्हें बाहर पीने को मना किया था। तो ये सुनते हुए उसके पास आती है और उससे कह रही होती है क्योंकि हमारी कंपनी एम्पेरियन गॉड रियल्म की ओर बढ़ रही है और मैं इसका कोर मेंबर हूँ। तो सुनते हुए ल्यूचन काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है एम्पेरियन रियल्म की ओर बढ़ रही है। तो लियो से कह रही होती है हाँ हेड ऑफिस को एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी मिली है, तो उन्होंने हमें एम्पेरियन गॉड रियल्म में शामिल होने के लिए फाइव मिलियन का ऑफर किया है, जिसकी वजह से हमने सेलिब्रेट किया, जहाँ पे मैं डेप्यूटी टीम की लीडर हूँ। ये कूल है, है ना? जो कि सुनते हुए ल्यूचन कह रहा होता है कूल, हाँ ये कूल है, लेकिन क्या तुम पहले नीचे उतर सकते हो? अभी तुम बड़े हो चुके हो, लेकिन तुम अभी भी नहीं जानते कि आखिर केयरफुल कैसे रहा जाए। तो युवा से कह रही होती है इसमें सावधान रहने की क्या बात है, हम दोनों रियल सिबलिंग्स नहीं है। और इसी के साथ हम देखते हैं कि उसके गोद में होती है, जहाँ पे ल्यूचन कह रहा होता है हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा, इसलिए हमें सावधान रहना चाहिए। तो लियो कह रही होती है किस लिए? मैंने तो पहले ही डिसीजन ले लिया है, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ और जिंदगी भर तुम्हारी देखभाल करना चाहती हूँ। ये कहती है वो उसे नीचे गिरा देती है, जहाँ पे उसके पास आती है और उससे कह रही होती है ब्रदर क्या तुम मुझे ये कहना चाहते हो कि तुम ये नहीं चाहते हो कि मैं जिंदगी भर तुम्हें झेलूं? खैर तुम रिलैक्स कर सकते हो। तो ऐसे भी एम्पेरियन गॉड रियल्म ने दुनिया भर से करोड़ों प्लेयर्स को अट्रैक्ट किया है और ये बहुत ही बड़ा मौका है, यहाँ पे कई सारी बड़ी बड़ी कंपनियां भी शामिल है, तो मैं तुम्हारा ख्याल रख सकती हूँ। तो ये सुनते हुए ल्यूचन उससे कह रहा था लियो यही मैं, मैं तुमसे कहना चाहता हूँ कि तुम्हें इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है, मैं पहले से ही एम्पेरियन गॉड रियल में हूँ, इसलिए तुम्हें मेरी देखभाल करने की जरूरत नहीं है। वही वो देखता है कि वो सो गई होती है, जो कि देखते हुए वो कह रही होती है अच्छा तो ये सो गई है। इसी के साथ वो मन कह रही होती है अच्छा तो इसका मतलब ये भी एम्पेरियन गॉड रियल्म खेल रही है, तो हमें खेल में मिलने का मौका मिलना चाहिए है ना, तो इसलिए हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे। लेकिन हैरानी की बात यह है कि यहाँ तक कि नेशनल फोर्सेस भी इसमें एंटर कर चुकी है, तो यहाँ पे कुछ ऐसे सीक्रेट होंगे जो कि हम नहीं जानते हैं। इसी के साथ हम अगले दिन देखते हैं जहाँ पे उसकी बहन उससे कह रही होती है मैं यहाँ से जा रही हूँ और पॉट पे खाना रखा है तो इसलिए खा लेना। तो ये सुनते ही ल्यूचन कह रहा होता है हाँ ठीक है, और इसी के साथ वो गेम में चले जाता है, जहाँ पे वो मन कह रहा होता है छोटी सी लड़की ऐसा लगता है कि ये सचमुच बड़ी हो चुकी है। इसी के साथ वो गेम में एंटर करता है, जहाँ पे वो देखता है कि वो अभी भी एक वाइल्ड बीस्ट है। जो देखते हुए वो कह रहा होता है, शुक्र है कि मैं अभी भी एक वाइल्ड बीस्ट हूँ और मैंने सब कुछ बेच दिया है, जहाँ पे अब मुझे three thousand nine hundred fifteen yuan मिल गए हैं। तो उसके बाद चलो फेंगलिंग जी के लाइव स्ट्रीम देखते हैं। इसी के साथ वो फेंगलिंग जी को देखता है, जहाँ पे फेंगलिंग जी कह रही होती है, ये गेम काफी ज्यादा हार्ड है, मैं ऐसे कल सुबह चार बजे तक खेल रही थी और अभी तक मैं सिर्फ लेवल थ्री पर हूँ, जहाँ मैंने सुना है कि कई सारे प्लेयर्स लेवल फाइव तक पहुँच चुके हैं। लेकिन मेरे पास एक क्लब है जिसने मेरी बहुत मदद की है। वो सुपर अमेजिंग एरोगेंट गाय ने मुझे काफी सारे क्लब दिए हैं। तो उसकी बातें सुनते हुए सभी लोग कह रहे होते हैं कि क्या आखिर ये उस आदमी की इतनी बड़ाई क्यों कर रही है, सच में वो पक्का धोखेबाज होगा और ऐसा कोई भी नहीं जो कि टॉप फाइव हंड्रेड में है, आखिर वो है कौन। ऐसे ही सभी लोग उसकी बुराई कर रहे होते हैं, जो कि देखते हुए जीमिंग कह रही होती है, ऐसा मत कहो, शायद वो एक क्लोज्ड बीटा प्लेयर होगा जो कि क्लब की खेती करना जानता होगा। खैर बहुत हुआ, हम सबने बहुत ही ज्यादा बातें कर ली है, तो चलो मॉन्स्टर से फाइट करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहाँ न्यू विलेज में हजारों लोगों के साथ ये आजमाना आसान नहीं है। ये सब देखते हुए लियू चैन मनी मन कह रही होती है, इस लड़की का फिगर ही नहीं बल्कि ये लड़की पूरी की पूरी बहुत ही अच्छी इंसान है, मैं इसे thank you के रूप में एक टिप दूंगा। और इसी के साथ वो उसे thank you कहता है, जो कि देखते हुए जीमिंग कह रही थी रुको, क्या वो मेरा लाइव स्ट्रीम देख रहा है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लियू चैन आगे बढ़ते हुए कह रहा होता है, तो फिर चलो एक नया दिन शुरू करते हैं और चलो उनको मारते हैं। और इसी के साथ वो बाकी सभी वेयरवुल्फ को मारने लगता है और ऐसे ही तीन घंटे बीत जाते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं कि जहाँ पे वो हंसते हुए कह रहा था वाह मेरी क्वालिटी फाइनली परफेक्ट टू स्टार पे पहुंच चुकी है और मेरी लेवल सेवन हो चुकी है, कि मुझे सेवन हंड्रेड फोर्टी एच पी भी मिल चुकी है। और देखो मेरे टाइटल को, jackal man with exceptional strength with agility, क्या बढ़िया टाइटल है। धिक्कार है, क्या ये चीज छिपी नहीं रह सकती। खैर जो भी हो, मुझे और भी ज्यादा हायर लेवल एरिया में जाना होगा। इसी के साथ वो आगे बढ़ने लगता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है, मैं जानना चाहता हूँ कि मेरी नेम की क्वालिटी अपग्रेड हो चुकी है, तो क्या मैं शायद एट हंड्रेड मीटर दूर से भी किसी के भी नेम को देख पाऊंगा। तभी वो किसी के नेम को देखता है, जो कि देखते हुए वो काफी ज्यादा हैरान होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है रुको, ये तो एक्चुअली एक इलाइट मॉन्स्टर है जिसके पास एक कूल नेम है, ये तो काफी ज्यादा कूल है। और इसी के साथ हम देखते हैं कि वहाँ पे एक jackal man leader queen जैकस होता है, जो कि एक सेल्फ लेवल का होता है। ये देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है ten special X X elite monster और एक दर्जन से भी ज्यादा हाई लेवल के स्पेशल मॉन्स्टर्स। और इसी के साथ ये जैकस मैं डेफिनेटली उन्हें हैंडल नहीं कर सकता, लेकिन आखिर मुझे क्या करना चाहिए, आखिर मैं भी क्या करूं, जल्दी सोचो ल्यूचेन। ये कहते ही वो सोचने लगता है, जहाँ पे मनी मन कह रहा था रुको, मेरे बैग में हीलिंग पोशन है, इसकी क्वांटिटी भी काफी ज्यादा है, इसमें कोई कूल डाउन भी नहीं है। इसी के साथ वो देखता है कि उसके पास सेवनटीन मैस्केस होता है, जो कि देखते हुए वो कह रहा होता है ये तो बेकार है। तभी वो किसी चीज को देखता है, जो कि देखते हुए वो काफी ज्यादा रन होता है और कह रहा होता है रुको, आखिर मैं इसके बारे में कैसे भूल गया? इसी के साथ वो रेपुटेशन स्टोर को देखता है, जहाँ पे एक ऑप्शन होता है लीजियन रिक्वायरमेंट ऑर्डर। देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है ये तो एक यूनिक आइटम है, तो इसलिए इसे काफी ज्यादा यूजफुल होना चाहिए, है ना। और इसी के साथ वो उस पर क्लिक करता है, जहाँ पे उसे बताया जाता है तुम इसके साथ एक क्रीचर को रिक्रूट कर सकते हो। और ऐसे इसके बारे में बहुत कुछ होता है, जो कि देखते हुए वो मनी मन कह रहा होता है लेकिन सिर्फ एक अंडरलिंग का रिक्रूट ये काफी नहीं होगा। एंड इस चीज को लीजियन रिक्रूटमेंट ऑर्डर कहा जाता है, तो शायद इसे अपग्रेड भी किया जा सकता है, है ना। तो वेल मेरे पास बस टेन रेपुटेशन पॉइंट है, तो चलो इसे आजमाते हैं। और इसी के साथ वो लीजियन रिक्रूटमेंट ऑर्डर को बाय कर लेता है, जिसे देखते हुए वो काफी ज्यादा हैरान होता है और कह रहा होता है ये तो सच में बहुत ही ज्यादा महंगा है। एक टोकन की कीमत टेन रेपुटेशन पॉइंट होती है, लेकिन इसकी अपग्रेडिंग रिक्वायरमेंट 500 कॉइन है। खैर इसके बारे में भूल जाओ, मैं अपनी सारी चीजें बेच भी दूंगा तो भी मैं ये नहीं कर पाऊंगा। ये कहते ही वो काफी ज्यादा रो रहा होता है, जहाँ पे वो कह रहा होता है मैंने बहुत ही मुश्किल से थ्री स्टार मेडल्स को कमाया है, लेकिन अब इसे बेचना होगा। और इसी के साथ वो रिक्रूटमेंट ऑर्डर को अपग्रेड कर देता है और इसी के साथ वो वेयरवुल्फ को हंट करने लगता है, जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है पूरी तरह से श्योर होने के लिए मुझे उन्हें लेवल अप करने के लिए देना होगा। खैर सबसे पहले मुझे उन्हें रिक्रूट करना होगा। और इसी के साथ वो तीन वेयरवुल्फ को रिक्रूट कर लेता है और इसी के साथ वो उन साथियों को लेते हुए आगे बढ़ता है, जहाँ पे वो सभी मिलके बाकी सारे वेयरवुल्फ को मारने लगते हैं। और ऐसे ही दस मिनट बीत जाते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं कि उनके सामने बड़ा सा वेयरवुल्फ होता है जो कि काफी ज्यादा पावरफुल होता है, जहाँ पे उन छोटे छोटे वेयरवुल्फ से निपट रहा होता है। जहाँ पे ये देखते ल्यूचन कह रहा होता है होली शिट, आखिर ये क्या मॉन्स्टर अटैक है, इसकी डैमेज तो काफी ज्यादा है। और इसी के साथ वो भी आगे बढ़ता है, जहाँ पे काफी मुश्किल से वो सभी मिलके उसे मार डालते हैं, जिससे कि उसे काफी कुछ मिलता है। जहाँ पे वो कह रहा होता है मैं यकीन नहीं कर सकता कि मुझे थ्री आइटम्स मिले हैं। जहाँ पे वो देखता है कि उसे एक लेदर शोल्डर आर्मर मिलती है और इसी के साथ टैटर्ड वुल्फ फोर वेस्ट मिलती है और इसी के साथ सैटर स्टोन मेस मिलती है। जो कि देखते ही वो बहुत ही ज्यादा खुश होता है और कह रहा होता है ये तो काफी अच्छी है। जहाँ पे वो मनी मन कह रहा होता है इस चीज में सच में काफी ज्यादा हाई अटैक है, यहाँ तक कि इसके एट्रीब्यूट्स भी काफी ज्यादा पावरफुल है। खैर मैं इसे बेचना तो नहीं चाहता, लेकिन आखिर मुझे क्या करना चाहिए। ये कहते ही वो अपने साथियों को देखता है और कह रहा होता है एर्जी और तुम तीनों मॉन्स्टर्स के पीछे घूमो, जहाँ पे तुम्हारे पीछे काफी सारे मॉन्स्टर है, तो जाओ उनसे लड़ो। और इसी के साथ ये जो एपिसोड है वो यहाँ पर खत्म होती है, मतलब कि ये सीरीज यहाँ पर खत्म होती है। खैर शुरू शुरू में तो ये सीरीज मुझे काफी अच्छी लगी थी, लेकिन अब मैं बोर हो रहा हूँ और जो सीरीज मुझे ही अच्छी नहीं लग रही तो आखिर वो तुम्हें कैसी अच्छी लगेगी, तो इसलिए माफ करना मैं इसे ड्रॉप कर रहा हूँ। और इसी के साथ मुझे पता है कि व्यूज भी काफी ज्यादा कम आएंगे। खैर अगर आप लोग इसमें अच्छा व्यूज ला दो तो शायद मैं अगला एपिसोड कर सकता हूँ, लेकिन ये सीरीज काफी ज्यादा बोरिंग लग रही है तो मुझे बिल्कुल भी मजा नहीं आया, इसलिए मैं इसे ड्रॉप कर रहा हूँ। खैर प्लीज माफ कर देना कि आजकल मैं सारे के सारे सीरीज को कंटिन्यू नहीं कर पा रहा हूँ। खैर मैंने काफी सारी सीरीज को कंप्लीट किया है, लेकिन अब उनके नए चैप्टर आ रहे हैं और इसी वजह से काफी सारे लोग कह रहे हैं कि मैं सीरीज को पूरा नहीं करता, तो फिर भी मैं इसकी वजह से माफी मांगता हूँ। और हाँ, मुझे कोई ऐसी सीरीज चाहिए जो कि अच्छी हो, करने में मजा भी आए और अच्छा व्यूज भी आए, ताकि मुझे करने में मन करे। और पता नहीं आजकल क्या हो रहा है कि मुझे मन नहीं लग रहा है, तो इसीलिए मैं एक अच्छा सा सीरीज ढूंढूंगा। तो इसके लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए, तब तक के लिए मैं एक पुरानी वीडियो अपलोड करूंगा, तो प्लीज थोड़ा सा इससे काम चला लेना। उम्मीद है तुम लोग लास्ट तक देख रहे हो, और जो जो लास्ट तक देख रहा है प्लीज कमेंट करके बता देना ताकि मुझे भी अच्छा लगे कि आप सभी मेरे वीडियो लास्ट तक देखते हो। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।